दोस्तों, अगर आप भी सूर्य कुमार यादव और शुभमन गिल को दुनिया का सबसे खतरनाक खिलाड़ी मानते हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, श्रीलंका के खिलाफ IntraSquad मुकाबले में दहाड़ा रोहित शर्मा, शुभमन गिल और कोहली, सरफराज खान का बल्ला। IntraSquad के पहले ही दिन इन बल्लेबाजों ने श्रीलंका के उड़ाए परखच्चे। तो आखिर कैसे इन भारतीय बल्लेबाजों के सामने नतमस्तक हुआ श्रीलंका? भारतीय गेंदबाजों के बाद कैसे इन बल्लेबाजों ने लिखा नया कीर्तिमान? कैसे अपने बल्ले से श्रीलंका के गेंदबाजों की उड़ाई धज्जियां? दोनों टीमों के बीच खेले गए अंतिम गेंद तक रोंगटे खड़े कर देने वाले इस IntraSquad मुकाबले की पूरी हाईलाइट तो हम आपको जरूर दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है शुभमन गिल, विराट कोहली और रोहित शर्मा में से कौन है सबसे खतरनाक खिलाड़ी? नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, भारत इस समय श्रीलंका दौरे पर है, जहां टीम इंडिया ने लंका को टी ट्वेंटी सीरीज में तीन शून्य से हराया, लेकिन वहीं वनडे सीरीज में भारत को शर्मनाक हार झेलनी पड़ी। इसके बाद श्रीलंका का कॉन्फिडेंस आसमान छू रहा है। उन्हें लग रहा था कि वो टेस्ट सीरीज में भी टीम इंडिया को धूल चटा सकते हैं। उन्हें लग रहा था कि वो टेस्ट सीरीज में भी टीम इंडिया को धूल चटा सकते हैं, लेकिन किसी भी श्रीलंकाई खिलाड़ी को ये नहीं पता था कि भारत के सामने टेस्ट में टेक जाएंगे। यूं कहकर एक बार फिर भारतीय गेंदबाजों का बोलबाला पूरे IntraSquad मुकाबले में देखने को मिला। भारतीय गेंदबाजों के सामने श्रीलंका की पूरी टीम पूरी तरह से पस्त हो गई। जी हां, और प्रेमदासा के खूबसूरत स्टेडियम में टॉस जीत का श्रीलंका ने पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और उन्हें क्या पता था ये फैसला अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मारने जैसा साबित होगा। आपको बता दें कि श्रीलंका के बल्लेबाजों ने भी शानदार खेल दिखाया, भारतीय गेंदबाजों पर प्रहार किया, लेकिन एक दिन में ही भारतीय गेंदबाजों ने अपना कातिलाना गेंदबाजी से IntraSquad मुकाबले को खत्म कर दिया। श्रीलंका की पूरी टीम तीन सौ साठ रनों के स्कोर पर ढेर हो गई। इस मुकाबले में भारत के सभी गेंदबाजों ने विकेट लिया। अक्षर पटेल से लेकर अर्शदीप सिंह, जसप्रीत बुमराह तीन तीन विकेट लेकर अपने उन्होंने नाम किया। तो वहीं कुलदीप यादव को भी एक सफलता हासिल हुई। वहीं लंका की तरफ से pathumnissanka ने एक सौ दस रनों की लाजवाब पारी खेली। इनके अलावा कोई भी बल्लेबाज मैदान पर ज्यादा समय तक नहीं टिक पाया। इस लक्ष्य का पीछा करने उतरी भारतीय टीम ओपनिंग करने मैदान पर आए कप्तान रोहित शर्मा के साथ शुभमन गिल। इन दोनों ओपनरों ने भारतीय टीम को बेहतरीन शुरुआत दिलाई। पहले ही ओवर से टूट कर प्रहार करना शुरू कर दिया। एक के बाद एक लंका के हर मासूम गेंदबाजों को धोया। asithafernando से लेकर charithasalanka, यहां तक कि मतीशा पथिराना, किसी को भी नहीं छोड़ा। देखते ही देखते कुछ ही घंटों में इन दोनों खिलाड़ियों ने अपना अपना अर्धशतक ठोक दिया। सौ रनों की साझेदारी बना ली और टीम के स्कोर को रॉकेट की रफ्तार की तरह आगे बढ़ाया। इसके बाद भी दोनों खिलाड़ियों का बल्ला रुका नहीं। शुभमन गिल टीम के लिए तेजी से रन बटोर रहे थे, चौके और छक्कों की बरसात कर रहे थे। पथिराना के ओवर में रोहित शर्मा ने तो जबरदस्त कुटाई की, लगातार तीन चौके जड़ दिए और टीम के स्कोर को तेजी से आगे बढ़ाया। वहीं गिल कहां पीछे रहने वाले थे, उन्होंने भी रनों की बारिश करना शुरू कर दी। भारत का स्कोर डेढ़ सौ रनों के पार पहुंच गया, लेकिन तभी विकेट की तलाश में लंका की तरफ से गेंदबाजी करने आए हसरंगा और आते ही उन्होंने भारतीय कप्तान रोहित शर्मा को अपना शिकार बना लिया और टीम इंडिया को पहला झटका एक सौ साठ रनों के स्कोर पर लग गया। रोहित टीम के लिए अठहत्तर रन बनाकर पवेलियन लौट गए।
लेकिन गिल अभी भी मैदान पर टिके हुए थे। इनका साथ देने अब विराट कोहली आ चुके थे। विराट भी आक्रामक अंदाज में नजर आ रहे थे। हसरंगा की गेंद पर शानदार कवर ड्राइव लगाकर अपना खाता खोला, टीम के स्कोर को तेजी से आगे बढ़ाया। गिल भी प्रचंड फॉर्म में नजर आ रहे थे। इनका बल्ला बिल्कुल भी रुकने का नाम नहीं ले रहा था। देखते ही देखते कोहली और गिल के बीच भी पचास रनों की साझेदारी पूरी हो गई और टीम इंडिया का स्कोर भी दो सौ रनों के पार पहुंच गया। अभी भी टीम इंडिया को काफी रनों की जरूरत थी। कोहली बेहतरीन बल्लेबाजी का नजारा दिखा रहे थे। इनका बल्ला श्रीलंका के हर गेंदबाजों पर टूट कर प्रहार कर रहा था। देखते ही देखते विराट कोहली ने अपना अर्धशतक पूरा कर लिया। वहीं शुभमन गिल अपने शतक की तरफ बढ़ चुके थे। हसरंगा के ओवर में गिल ने अकेले ही दो शानदार छक्के और एक चौका जड़ दिया। इन दोनों खिलाड़ियों के बीच एक अच्छी साझेदारी पनपती हुई दिखाई दे रही थी। भारतीय टीम मजबूत स्थिति में आ चुकी थी। शुभमन गिल ने हसरंगा की गेंद पर शानदार चौका जड़कर अपना शतक पूरा कर लिया और टीम के स्कोर को दो सौ अस्सी रनों के पार पहुंचा दिया। गिल का शतक देख कोहली ने भी रफ्तार में रन बनाना शुरू कर दिया। अंतिम दस गेंद पर कोहली ने बाईस रन बटोरकर अपना शतक ठोक दिया। दोनों खिलाड़ियों के बीच दो सौ रनों की साझेदारी पूरी हो गई। इसके बाद भी दोनों बल्लेबाज रुके नहीं, चौके छक्के लगाए जा रहे थे। सिंगल लेने का तो नाम ही नहीं ले रहे थे। टीम इंडिया लक्ष्य के काफी करीब आ चुकी थी। ये दोनों बल्लेबाज पूरी तरह से सेट हो चुके थे, लेकिन तभी विराट कोहली ने एक बड़ी गलती कर पथिराना की गेंद पर अपना कैच खुद विकेट कीपर के हाथों में दे बैठे और भारतीय टीम को दूसरा झटका तीन सौ बीस रनों के स्कोर पर लग गया। कोहली टीम इंडिया के लिए एक सौ दस रन बनाकर पवेलियन लौट गए, लेकिन गिल अभी भी मैदान पर टिके हुए थे। अब उनका साथ देने के लिए युवा शानदार खिलाड़ी सरफराज खान आ चुके थे। सरफराज और गिल ने भी मिलकर टीम के स्कोर को तेजी से आगे बढ़ाया। गिल डेढ़ सौ रनों के पार पहुंच चुके थे। सरफराज खान भी टीम के लिए तेजी से रन बना रहे थे। श्रीलंका के हर गेंदबाजों की बेरहमी से कुटाई कर रहे थे। उनके बल्लेबाजी देखकर भारतीय खेमा भी काफी खुश हुआ था। श्रीलंका के लक्ष्य को पाने के लिए अब केवल छह रनों की जरूरत थी, तभी शुभमन गिल ने शानदार छक्का जड़कर स्कोर को बराबरी पर ला दिया। इसके बाद भी ये दोनों बल्लेबाज रुके नहीं, बेहतरीन अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए टीम के स्कोर को तेजी से आगे बढ़ाया। सरफराज खान ने भी देखते ही देखते अपना अर्धशतक ठोक दिया। पहले दिन का खेल खत्म होने तक भारतीय टीम ने श्रीलंका को सौ रनों की लीड दे चुकी थी। टीम इंडिया मैच में पूरी तरह से हावी हो चुकी थी। ये IntraSquad मुकाबला देखकर तो हर कोई हैरान हो चुका था। गिल और सरफराज अभी भी मैदान पर टिके हुए थे, बल्लेबाजी कर रहे थे। जहां शुभमन गिल एक सौ अस्सी रन बनाकर खेल रहे थे, तो वहीं सरफराज खान तो वहीं सरफराज खान सत्तर रन बनाकर मैदान पर टिके हुए थे। लेकिन दोस्तों, अब आपको क्या लगता है, रोहित शर्मा, शुभमन गिल और सरफराज खान में से कौन है सबसे बेहतरीन खिलाड़ी? नीचे कमेंट करके जरूर बताइए।
दोस्तों, अगर आप भी विराट कोहली और ऋषभ पंत को बेहतरीन बल्लेबाज मानते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, रोहित शर्मा, यशस्वी जायसवाल के पहले दिन के तूफान के बाद दूसरे दिन आया विराट कोहली, ऋषभ पंत और रविंद्र जडेजा का तूफान। जी हां दोस्तों, भारत और श्रीलंका के बीच खेले जा रहे पहले टेस्ट मैच के पहले ही दिन यशस्वी जायसवाल और रोहित शर्मा ने तूफानी प्रदर्शन से सभी को प्रभावित किया। तो वहीं दूसरे दिन विराट कोहली ने ऋषभ पंत और रविंद्र जडेजा के साथ मिलकर मैदान पर ऐसा तहलका मचाया जिसके सामने श्रीलंका टीम का गेंदबाजी क्रम अंडरग्राउंड होने के लिए मजबूर हो गया। तो आखिर कैसे श्रीलंका के खिलाफ दूसरे दिन भारतीय बल्लेबाजों ने काफ़ी बेहतर प्रदर्शन करते हुए सभी को प्रभावित कर दिया है, ये तो आपको बताएंगे ही। साथ में इस रोमांचक मैच की दूसरे दिन की रोंगटे खड़े कर देने वाली हाईलाइट का वीडियो भी हम आपको दिखाने वाले हैं। तो जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, ऋषभ पंत, विराट कोहली और रविंद्र जडेजा में से कौन है सबसे बेहतर टेस्ट बल्लेबाज? अपनी राय हमें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, भारत और श्रीलंका के बीच में पहला टेस्ट मैच कोलंबो के मैदान पर खेला जा रहा है। इसके पहले दिन भारतीय टीम ने काफ़ी बेहतर प्रदर्शन कर सभी को प्रभावित किया। इस मैच के अंदर भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और गेंदबाजी करने के लिए श्रीलंका की टीम को आमंत्रित किया, जहां पर भारतीय टीम की तरफ से ओपनिंग करने के लिए आए कप्तान रोहित शर्मा ने यशस्वी जायसवाल के साथ मिलकर मैदान पर तहलका मचाया और पहले दिन सभी को प्रभावित कर दिया। इस बीच दोनों बल्लेबाजों ने तो अंत तक तूफानी पारी खेली, जहां पर भारतीय टीम में 375 रन एक विकेट के नुकसान पर 88 ओवर में बना दिए, जहां पर यशस्वी जायसवाल बहत्तर ओवर में 12 चौके और दो छक्कों की मदद से 145 रन बनाकर चरित असलंका की गेंद पर विकेटकीपर के हाथों कैच आउट हो गए थे, जिसके बाद अब बेहतरीन बल्लेबाजी करने के लिए विराट कोहली मैदान पर आए। इस दौरान विराट कोहली ने रोहित शर्मा के साथ मिलकर पहले दिन काफी ज्यादा बेहतरीन बल्लेबाजी की और दोनों अंत तक नाबाद रहे, जहां पर विराट कोहली चार चौकों की मदद से 40 रन बनाकर नाबाद रहे, तो दूसरी तरफ से रोहित शर्मा ने एक सौ पचहत्तर रन का योगदान दिया, जिसके उन्होंने चौदह चौके और दो छक्के लगाए। और इसी के साथ पहले दिन भारतीय टीम ने अट्ठासी ओवर की समाप्ति तक तीन सौ पचहत्तर रन एक विकेट के नुकसान पर बना दिए थे। हालांकि आज जब दूसरे दिन का खेल प्रारंभ हुआ तो दोनों बल्लेबाजों ने इसी तरीके से रन बटोरने प्रारंभ कर दिए, जहां पर आज का दिन पहला ओवर डालने के लिए फर्नांडो आए थे, जिन्होंने शानदार गेंदबाजी करते हुए सभी को प्रभावित कर दिया। इसी बीच उन्होंने अब पहले ओवर में दोनों बल्लेबाजों को परेशान किया था, लेकिन इन दोनों बल्लेबाजों के पास में काफ़ी ज़्यादा अनुभव है, जिसके चलते दोनों को दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा और इन दोनों ने काफ़ी खतरनाक बल्लेबाजी करते हुए अब शानदार शुरुआत दिला दी। इन दोनों बल्लेबाजों ने काफ़ी ज़्यादा बेहतर बल्लेबाजी करते हुए पहले सत्र में बिना किसी नुकसान के एक सौ पंद्रह रन बना दिए, जहां पर भारतीय टीम के लिए रोहित शर्मा ने ज़बरदस्त बल्लेबाजी करते हुए दिन के बारह यानी मैच में सौ ओवर में गेंदबाजी करने के लिए आए स्पिन गेंदबाज हसरंगा के सामने छक्के लगाते हुए अपना दोहरा शतक पूरा कर लिया और इसके बाद भी तूफानी बल्लेबाजी जारी रखी। तो दूसरी तरफ से विराट कोहली ने एक सौ एक ओवर में एक रन लेने के साथ अपना अर्धशतक पूरा कर लिया। साथ में विराट कोहली ने आगे भी तूफानी बल्लेबाजी जारी की। दूसरी तरफ से रोहित शर्मा ने दोहरा शतक लगाने के बाद में भी तूफानी बल्लेबाजी जारी रखी, जहां पर उन्होंने जबरदस्त बल्लेबाजी करते हुए गेंदबाजी करने के लिए आए dunithwellalage के सामने पहले सत्र के अंतिम ओवर यानी कि एक सौ सत्रह ओवर में लगातार तीन गेंद पर तीन छक्के लगा दिया, जिसके चलते रोहित शर्मा ने तो अपना ढाई सौ रन का आंकड़ा भी शाही अंदाज में इसी ओवर में पूरा किया। तो वहीं जब दूसरे सत्र का खेल प्रारंभ हुआ तो विराट कोहली ने बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए एक सौ बीस ओवर में लगातार दो गेंद पर दो चौके वेलालागे के सामने लगाकर अपना शतक पूरा कर लिया। हालांकि 122 ओवर में गेंदबाजी करने के लिए आए दोबारा से आए असित फर्नांडो ने ज़बरदस्त गेंदबाजी करते हुए रोहित शर्मा को बाहर जाती हुई गेंद पर बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में विकेट कीपर के हाथों कैच आउट करा दिया, जिसके चलते रोहित शर्मा 22 चौके और छह छक्कों की मदद से दो सौ छप्पन रन बनाकर पवेलियन को लौट गए, जिसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए शुभमन गिल मैदान पर आए, लेकिन उन्होंने आज कुछ खास कमाल नहीं किया और वो 128 ओवर में गेंदबाज चरित असलंका के सामने एलबीडब्ल्यू आउट हो गए, जहां पर शुभमन गिल ने मात्र एक चौके की मदद से आठ रन बनाए, जिसके बाद में अब बल्लेबाजी करने के लिए केएल राहुल आए, लेकिन इनका भी बल्ला आज के ही दिन नहीं चला और वो काफ़ी खराब बल्लेबाजी करने के बाद पवेलियन को लौटे। इस दौरान केएल राहुल हसरंगा की गेंद पर 132 ओवर में एक चौके की मदद से नौ रन बनाकर एलबीडब्ल्यू आउट हो गए, जिसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए ऋषभ पंत आए, जिन्होंने विराट कोहली के साथ।